अरे यहाँ पास ही में तो रहती है संतोष, बड़े दिन हो गए उससे मिले हुए, आज उससे मिल ही लेती हूँ। ये सोचकर उर्मिला संतोष के घर की डोरबेल बजाती है। तभी एक बेहद ही काली सी लड़की आकर दरवाजा खोलती है, जिसे देखते ही उर्मिला बेहोश हो जाती है। अरे अरे आंटी, क्या हुआ आपको? माँ बाबा जल्दी आइए। रोशनी के माता पिता जैसे ही बाहर आते हैं तो संतोष झट से बोलती है, हे राम, ये औरत कौन है? ऐसा क्या हो गया कि औंधे मुंह बेहोश पड़ी है?
रुको, मैं इसे सीधा करके देखता हूं।
हटो पीछे, आए बड़े सीधा करने वाले, तुम्हें तो बस बहाना चाहिए औरतों को छूने का। संतोष जैसे ही उस औरत को सीधा करती है तो वो और कोई नहीं बल्कि उसकी सहेली उर्मिला होती है। हाय, ये तो उर्मिला है, इसे क्या हुआ? इसे भी मेरी दहलीज मिली थी मरने के लिए। तभी लड़खड़ाती हुई आवाज में उर्मिला कहती है, चुप करो ए, अभी जिंदा हूँ। पा, पानी पानी, जाओ जल्दी से पानी लेकर आओ। मनोहर पानी लेकर आता है तो संतोष उसे पानी पिलाती है, फिर अंदर लेकर जाती है। आखिर ऐसा क्या देख लिया तूने जो तू बेहोश हो गई? संतोष, ये काली सी लड़की कौन है? अरे तूने इसे पहचाना नहीं, ये मेरी बेटी रोशनी है। लेकिन इसके चेहरे पर इतना अंधेरा क्यों है? जब मैंने इसे उस दिन बाजार में देखा तब तो ये कितनी गोरी थी, इसे देखकर ही तो मैं बेहोश हो गई थी। रोशनी का रंग बहुत काला था, जिस वजह से उसे कोई लड़का पसंद नहीं करता था। तकरीबन 25 रिश्ते उसके लिए आए, लेकिन सभी लड़के उसका रंग देखकर उसे मना करके चले गए। एक रोज रोशनी और उर्मिला बाजार से पर्दे खरीदने के लिए जाने वाली थी। ओहो रोशनी, मैंने तुझे कितनी बार कहा है, जब भी हमें बाहर जाना हो तो तू वो गोरा होने वाला पाउडर सारे शरीर पर लगा लिया कर या मेकअप कर लिया कर। अरे माँ, वो तो मैं भूल ही गई, मैं अभी आई। रोशनी जल्दी से पूरे शरीर पर पाउडर लगाकर आ गई और खासकर उसने अपने चेहरे पर अच्छे से मेकअप कर लिया। मेकअप के बाद तो वो किसी हूर की परी लग रही थी। वो अपनी माँ के साथ बाजार गई तो एक लड़के की नजर उस पर गई। उस लड़के को रोशनी देखते ही पसंद आ गई। ऐसे कुछ दिन बीते, फिर एक रोज वही लड़का अपनी माँ के साथ रोशनी के घर आया।
देखिए अंकल जी, आंटी जी, मुझे आपकी बेटी बड़ी पसंद है। आ, कुछ दिन पहले मैंने उसे बाजार में देखा था, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ।
ये सुनते ही संतोष और मनोहर बड़े खुश हुए और वो समझ गई कि उसने रोशनी को मेकअप के साथ देखा था। वो झट से रोशनी के कमरे में गई। अरे तेरी किस्मत पलट गई, कितना हैंडसम लड़का सामने से तुझसे शादी करने के लिए आया है। उसने तुझे उस दिन बाजार में मेकअप के साथ देखा था। चल अब जल्दी से तैयार होकर आ जा और हाँ, पूरी बॉडी पर अच्छे से मेकअप करके बाहर आ। लेकिन माँ, ये तो धोखा देना हुआ ना। चुप कर तू, आज तक कभी तुझे किसी ने पसंद किया है? अब सामने से इतना सुंदर लड़का आया है तो झूठ बोलने में क्या ही जाता है। फिर रोशनी ने बिल्कुल वैसा ही किया। रोशनी देखते ही सबको पसंद आ गई। फिर सबकी रजामंदी से उन दोनों की शादी हो गई।
अगली सुबह उसकी सास उसका दरवाज़ा खटखटाती है। जल्दी से बाहर आ जा, आज तेरी पहली रसोई है और आज तेरी मुँह दिखाई की रस्म भी होगी। रोशनी जल्दी से नहाकर आती है और पूरी बॉडी पर मेकअप करके बाहर आती है। फिर उसने अपनी पहली रसोई में हलवा बनाया। सबको हलवा बड़ा पसंद आया। शाम को मोहल्ले की औरतें उसे देखने आई तो सबको वो बड़ी पसंद आई, क्योंकि रोशनी काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। वाह आशा, बहू तो तेरी चाँद का टुकड़ा है। रोशनी बिल्कुल अपने नाम की तरह रोशनी फैलाती है। वैसे तेरा बेटा भी कम हैंडसम नहीं है। खूब अच्छी जोड़ी मिलाई है ऊपर वाले ने। मोहल्ले की औरतें उसे मुँह दिखाई में महँगे तोहफे देकर चली जाती हैं। अब रोशनी को हर वक्त फुल बॉडी मेकअप में रहना पड़ता है। ऐसे कुछ दिन बीत जाते हैं। एक रोज रोशनी बाथरूम में मेकअप ले जाना भूल जाती है, तभी उसका पति आ जाता है।
अरे जल्दी से बाहर आओ ना रोशनी, मुझे भी नहाना है।
रोशनी जैसे ही बाहर आई तो निशांत उसका काला रूप देखकर डर गया। उसकी सास भी वहाँ आ गई। इतना बड़ा धोखा, ये दूध सी दिखने वाली लड़की चाय पत्ती कैसे बन गई? मैं तुम लोगों के खिलाफ मानहानि का केस करूँगी।
ये धोखा मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं आज ही लॉयर को फ़ोन करके डाइवोर्स पेपर तैयार करने के लिए बोलता हूँ।
नहीं नहीं, ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए।
क्या हुआ? बुरा सपना देखा क्या?
वो तो एक बुरा सपना था, लेकिन वो सपना अब रोशनी की ज़िंदगी में एक बुरा काल बनकर आया। वो अगली सुबह ही माँ को फ़ोन करती है। माँ, मैं हर वक्त मेकअप के साथ नहीं रह सकती। अगर कभी किसी ने मुझे बिना मेकअप के देख लिया तो बहुत बुरे फंसेंगे। मैंने तेरे ऊपर हर प्रोडक्ट इस्तेमाल करके देख लिया, तेरा रंग साफ़ नहीं हुआ। अब तुझे अपनी शादी बचानी है तो ताउम्र मेकअप में ही रहना होगा। मुझसे ऐसा नहीं होगा माँ, इससे तो बेहतर होगा कि मैं जहर खाकर ही मर जाऊँ। ये सुनकर संतोष घबरा गई और उसने रोशनी को मायके बुला लिया। मुझे एक वैद्य का पता चला है जो कि लाल पहाड़ी वाली गुफा में रहता है। वो कोई दवाई देते हैं। अगले दिन ही वो उस वैद्य से जाकर मिलते हैं।
देखो बेटा, किसी को धोखा देना सही बात नहीं है। तुम मेरे पास शादी से पहले आ जाती तो तुम्हें इतना कुछ नहीं झेलना पड़ता।
आप सच कह रहे हैं बाबा जी, क्या मैं सच में गोरी हो सकती हूँ?
आयुर्वेद में बहुत ताकत है बेटा। ये कैंसर, लिवर जैसी बीमारी को ठीक करने की ताकत रखता है।
बाबा ने रोशनी को कुछ जड़ी बूटी दी, साथ ही चूरन की एक बोतल भी दी।
इस बोतल में जो चूर्ण है, उसे रोज सुबह शाम खाना है और इन पत्तियों के लेप को चेहरे पर लगाना है।
घर आकर रोशनी ने वो लेप लगाना शुरू कर दिया। पहले ही दिन थोड़ा असर दिखा। कुछ दिन बाद उसका रंग काले से सांवला हो गया। वो दोनों फिर से वैद्य के पास जाने ही वाली थी कि तभी दरवाजे पर निशांत आ गया। उसे देख रोशनी घबरा गई। मुझे माफ़ कर दीजिए।
लेकिन क्यों? वैसे ये जो तुमने सांवला मेकअप किया ना, सचमुच गजब का लग रहा है तुम पर। तुमसे बहुत दिन हो गए थे मिले हुए, इसलिए मिलने चला आया। वैसे तुम मेरे साथ वापस कब चल रही हो?
अरे, आप अंदर तो आइए। फिर रोशनी ने कुछ दिन और मायके में रुकने की जिद की, इसलिए निशांत ने उसे कुछ दिन वहीं छोड़ दिया। रोशनी ने कुछ दिन और रुककर उन जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया, जिससे कुछ ही दिनों में उसके चेहरे पर चाँद जैसा निखार आ गया। वो पहले जितना मेकअप करने के बाद भी खूबसूरत नहीं लग रही थी, उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत वो अब लग रही थी। हाय, सब मेरी बेटी को बदसूरत बोलते थे, लेकिन मुझे क्या पता था ये इतनी खूबसूरत है। माँ, हम कल ही उस बाबा का शुक्रिया अदा करने जाएँगे। इसके बाद वो दोनों अगले दिन ही वैद्य का शुक्रिया अदा करने जाती है, लेकिन वो देखती है कि वो बाबा तो वहाँ है ही नहीं। वो आसपास पता करती हैं, लेकिन लोग जो उन्हें बताते हैं उसे सुनकर तो वो हैरान रह जाती हैं।
देखिए, हम कई सालों से जो है यहाँ रह रहे हैं, लेकिन यहाँ तो कोई वैद्य नहीं रहते।
क्या इसका मतलब? मुझे नहीं पता आप कौन थे बाबा, महात्मा या परमात्मा, लेकिन आप मेरे जीवन में प्रभु बनकर आए थे। आप धन्य हो। रोशनी अगले दिन ही निशांत को फ़ोन कर उसे लेने के लिए बुला लेती है।
वाह रोशनी, इस मेकअप में तो तुम और भी ज़्यादा कमाल लग रही हो।
लेकिन आज तो मैंने बिल्कुल भी मेकअप नहीं किया है।
क्या? तो तुम आज के बाद बिल्कुल भी मेकअप मत करना। तुम बिना मेकअप के एकदम परी लगती हो, परी। हाँ।
इस तरह रोशनी के ससुराल वालों को कभी उसकी सच्चाई पता नहीं लगती और अब उसकी ज़िंदगी से पूरी तरह अंधेरा छट जाता है और अब वो खुशी खुशी अपने परिवार के साथ रहने लगती है। रीति, नीति, प्रीति, कहाँ हो? चलो अब खाना खा लो। अभी आते हैं माँ। वंदना की आवाज़ लगाते ही उसकी तीनों बेटियाँ रीति, नीति और प्रीति अपने घर की तरफ़ बढ़ती हैं। रीति हमेशा बीच में चलती थी और उसके दोनों तरफ़ कंधे पकड़कर नीति और प्रीति चला करती थी। दरअसल प्रीति और नीति देख नहीं सकती थी और रीति देख तो सकती थी, पर वो पैरों से लाचार थी। तो रीति बैसाखी के सहारे थी और नीति और प्रीति रीति के सहारे। कितनी बार कहा है, ज़्यादा दूर मत जाया करो। रीति दीदी थी ना हमारे साथ। अरे, कब तक तुम तीनों साथ रह पाओगी? एक दिन तो तुम तीनों को अपने अपने घर जाना ही होगा। फिर क्या करोगी बोलो? तो फिर हम शादी ही नहीं करेंगी। रीति दीदी का कंधा पकड़कर ऐसे ही चलती रहेंगी हमेशा। वंदना का कोई बेटा नहीं था, बस तीनों बेटियाँ थीं और वो भी अपाहिज। वंदना को इस बात का बहुत दुख था। वंदना का पति श्याम एक छोटा किसान था और बड़ी मेहनत से अपना और अपने परिवार का पेट पालता था। फिर एक दिन, रीति कहाँ हो? माँ मैं रोटी बना रही हूँ। अरे सारा दिन तू ही काम करती रहती है, अपनी दोनों बहनों को भी तो कुछ सिखा। माँ मैं हूं ना, और वैसे भी वो दोनों कैसे करेंगी? ऐसा नहीं है मेरी बच्ची, जब तू अपने घर चली जाएगी तो इन्हें भी तो ससुराल जाना पड़ेगा, फिर कैसे काम चलेगा? अंधे भी तो अपने हिसाब से काम करते हैं ना, और हम कोई अमीर घर से तो है नहीं कि काम नौकर चाकर करेंगे। पर माँ वो कैसे कर पाएँगी? आप खुद ही सोचो ना कि अगर आप देख ना पाओ तो आप कैसे पता करोगी कि कौन सी शक्कर है और कौन सा नमक? कैसे पता करोगी कि कौन सी मूली है और कौन सी गाजर? माँ मैं तो कहती हूँ कि आप मेरी शादी ही मत करो, मैं कमाऊँगी और सबका ख्याल रखूँगी हमेशा। रीति की बात सुनकर वंदना की आँखों में आँसू आ गए। ये बात नीति और प्रीति ने भी सुन ली और वो दोनों भी चुपके चुपके रोने लगी।
फिर उसी शाम, माँ पिताजी, मैंने सोच लिया है, हम तीनों बहनें या तो शादी ही नहीं करेंगी या फिर हमारी शादी ऐसे घर में करना जहाँ तीन भाई हो। बाकी हमें कुछ नहीं चाहिए, ना अमीर घर और ना ही कोई बहुत सुंदर लड़के। बस हमें अलग मत करना पिताजी, क्योंकि मेरे बिना इनका और इनके बिना मेरा गुजारा ही नहीं है। रीति की वो बात श्याम और वंदना को लग गई और फिर एक दिन श्याम भागा भागा घर आया।
अरे सुनती हो, एक खुशखबरी लाया हूँ।
क्या है जी, जल्दी बताओ।
वो किशनपुर है ना, वहाँ किशोरी लाल जी का परिवार रहता है। उनके तीन बेटे हैं और तीनों ही कुंवारे हैं। वो अपने बेटों की शादी करना चाहते हैं, इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा। अगर उन तीनों लड़कों से अपनी बेटियों की शादी हो जाती है तो वो हमेशा साथ रह सकेंगी।
पर वो हमसे रिश्ता जोड़ेंगे क्या? वो तो
<laughs> अरे यही तो बताना है तुम्हें। अब इसे भगवान की लीला ही कहो। वो तीनों भाई भी जरा कम देख पाते हैं, इसीलिए शायद वो मान जाए।
अच्छा तब तो आप फटाफट बात चलाओ। अगले ही दिन श्याम किशोरीलाल के घर पहुँचा और उससे अपनी बेटियों के रिश्ते की बात की। किशोरीलाल ने भी रिश्ते के लिए हाँ कर दी और श्याम से शादी की तैयारियाँ शुरू कर दी। तीनों बहनें भी बहुत खुश थीं। फिर शादी की तारीख भी आ गई, लेकिन फेरों से ठीक पहले।
आ, एक मिनट रुको पंडित जी, इतनी जल्दी भी क्या है? हाँ तो श्याम जी, जरा दहेज वहेज का हिसाब तो समझाओ। अब है, पर दहेज की तो बात ही नहीं हुई थी किशोरी लाल जी, और जितना मुझसे बन पड़ा उतना तो मैं कर ही रहा हूँ। अरे तो हम अपने लिए कहाँ कुछ मांग रहे हैं? आप तीन तीन बेटियाँ दे रहे हो, कल को बच्चे कहीं घूमने जाएँगे तो हर जगह ऑटो और बस के धक्के खाते फिरेंगे क्या? अब आप ऐसा करो कि एक ऐसी कार दे दो जिसमें सात लोग आ जाएँ, बस बाकी कुछ नहीं चाहिए। है प, प, पर ऐसी कार तो बहुत महँगी आएगी, मैं गरीब कहाँ से लाऊँगा किशोरी लाल जी? अरे तो अभी की बात कौन कर रहा है, है? हम आपकी तीनों बेटियों को ब्याह कर ले जा रहे हैं, ठीक है? ठीक एक महीने बाद आप कार ले आना, और अगर नहीं ला पाए तो अपनी बेटियों को वापस ले जाना। बहुत बेगैरत आदमी हो किशोरी लाल, है? अपने बेटों की शादी करने आए हो या सौदा करने आए हो बे? मुखिया तुम चुप करो, अगर इतना ही प्यार आ रहा है ना इन लंगड़ी और अंधी बेटियों पर, तो तुम ही ले जाओ इन्हें अपने घर, बहू बनाकर। करा देता, पर मेरा एक ही बेटा है, और अगर तीन होते ना तो तुम्हारे सामने इनसे शादी कराता और तुम्हें जूते मारकर बाहर निकाल देता इस गाँव से, जूते मारकर। हाँ हाँ तो हम जा रहे हैं, अब ढूंढ लेना ऐसा घर इन लंगड़ी और अंधियों के लिए, जहाँ बिना दहेज के तीनों की शादी हो जाए। हम भी देखते हैं, हैं, हैं। विमल बेटा इधर आ। श्याम भाई बताओ कि आप मेरे बेटे के साथ अपनी कौन सी बच्ची की शादी करना चाहते हो, बताओ।
मुखिया जी, आपकी इस दरियादिली के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन हम तीनों अलग नहीं रह सकती। मेरी बहनें मेरे ही सहारे हैं, तो या तो हम तीनों एक ही घर जाएँगी या फिर
शादी तो होगी बेटी, और इस लालची किशोरी लाल के सामने ही होगी। श्याम भाई, मेरा एक ही बेटा है, और आपको अजीब लगेगा, लेकिन अब कोई चारा नहीं है। मैंने जबान दे दी है, मैं अपनी तीनों बेटियों का हाथ अपने बेटे विमल के लिए माँगता हूँ। बताओ, आपको मंजूर है?
मुखिया की बात सुनकर वहाँ हर आदमी हैरान था, पर तभी रीति के कंधे पकड़कर नीति और प्रीति मुखिया के सामने खड़ी हो गई और उनके पैर छुए। फिर उसी मंडप में तीनों बहनें हमेशा के लिए एक साथ हो गई और इस तरह तीनों बहनों ने अग्नि को साक्षी मानकर एक ही लड़के से शादी कर ली और वो लड़का बन गया तीन बहनों का एक पति और किशोरी लाल अपने तीन तीन बेटों के साथ खाली हाथ वहाँ से बेइज्जत होकर चला गया।